जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आर्यन खान ncb केस में कई सारी बातें हैं जो अभी तक लोगों के सामने आ नहीं पाई हैं। जैसे कि सबसे बड़ी बात तो यही है कि जिस शिप के ऊपर ये पार्टी चल रही थी उसकी एंट्री फीस थी करीब अस्सी हज़ार रुपये मिनिमम, बता रहा हूँ ये मैं आपको। ऐसे में ncb को एक टिप ऑफ मिलती है कि भाई यहाँ पर ऐसा कुछ काम हो सकता है और उसके लिए ncb तैयार हो जाती है छापा मारने के लिए। सबसे पहली बात तो ये टिप बहुत तगड़ी होनी चाहिए, क्योंकि अस्सी हज़ार रुपये की अगर एक टिकट मिल रही है तो आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर वहाँ पर सात आठ लोग, दस, सात आठ लोग जाने वाले हैं, मतलब छः लोग भी अगर जाने वाले हैं तो छः लोगों का काम होता, मतलब जो टिकट आती है वो आती करीब चार लाख अस्सी हज़ार की। और ये कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं होता अगर आप एक सरकारी कर्मचारी हैं तो, क्योंकि आपके ऊपर इतना पैसा खर्च करना पड़ेगा और ऐसे में अगर ये रेट खाली निकलती है तो आपकी काफ़ी किरकिरी हो जाती है डिपार्टमेंट में, ऑब्वियस सी बात है। तो ऐसे में ये टिप कहाँ से आई, लोगों के सामने यही सवाल खड़ा हो रहा है। और अब कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक नाम निकलकर सामने आ रहा है जो कि sushant singh rajput के केस में भी सामने आया था। sushant singh rajput की मृत्यु से जुड़े ड्रग्स केस में तीस सितंबर को गिरफ्तार हुए होटल कारोबारी kunal jani की जमानत अर्जी मंगलवार को किला कोर्ट ने खारिज कर दी। कुणाल फिलहाल ncb की कस्टडी में है और सूत्रों की माने तो उसके फोन की पड़ताल के दौरान ही जांच एजेंसियों को कॉर्डेलिया क्रूज पर ड्रग्स पार्टी होने के सुराग मिले थे। कुणाल का अभिनेता Shahrukh खान और उनकी पत्नी गौरी खान से करीबी रिश्ता बताया जा रहा है। इन दोनों के अलावा भी कुणाल के बॉलीवुड में अच्छे कनेक्शन हैं। जांच में सामने आए कुणाल के मुंबई में दो होटल हैं जहां बड़ी पार्टियां आयोजित की जाती हैं। गौरी खान ने भी दो हज़ार सत्रह में कुणाल के एक होटल में पार्टी का आयोजन किया था। कुणाल के होटल में होने वाली पार्टीज में बॉलीवुड के कई बड़े सितारे भी शामिल होते रहे हैं। उसकी गिरफ्तारी के बाद से ही ये कहा जा रहा है कि ncb के रडार पर जल्द कई और बड़े बॉलीवुड स्टार्स आ सकते हैं। सूत्र ये बताते हैं कि आर्यन के परिवार से नज़दीकी की वजह से कुणाल को वहां होने वाली पार्टी का पता था। इस जानकारी के बाद ncb की टीम यात्री बनकर क्रूज पर सवार हुई और शिप जब बीच समंदर में पहुंचा तो आर्यन समेत आठ लोगों को पकड़ लिया गया। ये भी कहा जा रहा है कि ncb बिना किसी सुराग के अस्सी अस्सी हज़ार रुपए की टिकट नहीं लेती। ये एक हाई प्रोफाइल छापेमारी थी जिसके लिए ncb ने अपने पच्चीस अधिकारियों को काम पर लगाया था। आ, एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि छह अधिकारी पार्टी के कपड़े पहनकर क्रूज शिप पर चढ़े थे। इस हिसाब से तकरीबन चार लाख अस्सी हज़ार रुपए के टिकट ncb की ओर से खरीदे गए थे। ncb के एक अधिकारी ने कहा कि उस समय हमें इस बारे में कोई जानकारी नहीं थी कि ये बच्चे कौन हैं। हमने तय किया था कि ncb अधिकारी पार्टी में जाने वाले लोगों के बीच में शामिल होंगे, क्योंकि ड्रग्स लेने वालों को रंगे हाथों पकड़ने का सिर्फ यही तरीका था। अधिकारी ने बताया कि कई बार अधिकारियों के छापेमारी के लिए पहुंचने से पहले ही अपराधियों को सतर्क कर दिया जाता है। इससे वो ड्रग्स को ठिकाने लगाने में कामयाब हो जाते हैं और हमें मामले को अदालत में साबित करने में बहुत मुश्किल होती है। ncb को इस बात के पुख्ता सुराग भी मिले हैं कि इन पार्टियों में ड्रग्स मुहैया कराने का काम kunal jani ही करता था। ncb सूत्रों के मुताबिक kunal jani Nigerian drugs peddlers और अभिनेता अर्जुन रामपाल की गर्लफ्रेंड के भाई अगिसिलियाउस डेमेट्रिकस के बीच में काफी अहम कड़ी थे। ncb के मुताबिक जांच में सामने आया कि kunal jani Nigerian drug peddler से कोकीन लेकर उसे आगे बढ़ाया करते थे और अगिसिलियाउस बॉलीवुड और बिजनेस जगत की हस्तियों तक उसकी सप्लाई करता था। इतना ही नहीं, नाइजीरियन से खरीदी गई इस ड्रग्स का इस्तेमाल होटल में आयोजित होने वाली हाई प्रोफाइल ड्रग्स पार्टियों के लिए भी किया जाता था। सूत्रों के मुताबिक इन पार्टियों में दाऊद इब्राहिम के पार्टनर कैलाश राजपूत के गुर्गे सुफरान लकड़ावाला और अबू असलम आजमी ड्रग्स की सप्लाई करते थे। Kunal Jani Sushant Singh Rajput drugs case और एक अन्य केस में भी वांटेड था और कई दिनों से फरार चल रहा था। अब भाई ये बात और एक नई निकल कर सामने आ गई कि यहाँ पर कुणाल का नाम सामने आ रहा है कि टिप ऑफ वहाँ से मिली थी। तो ये पूरा एक मामला जो है ना काफ़ी ज़्यादा संगीन सा होता जा रहा है। आर्यन खान इसमें एक बार बच जरूर जाए मतलब, लेकिन आप देखिए ना कितने बड़े नाम इसमें निकल कर सामने आ रहा है, क्योंकि जो नेक्सस ये पूरा फैला हुआ है उनके पहुंच कई बड़े लोगों तक है। और ncb सुशांत के केस के बाद से लगातार इसी चीज़ में लगा हुआ है कि बॉलीवुड कितने अंदर तक इस चीज़ में लिप्त है। आप लोगों को यदि कुछ कहना तो मुझे comment करके जरूर बताइएगा। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।